Hello everyone, welcome to HP competitive exam. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट MCQ जो कि हिमाचल के आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके। बेसिकली हम इसमें जो है डिस्कस करेंगे एचपी का जीके, hp gk रहेगी और उसके बाद जो है कुछ एक क्वेश्चन रहेंगे इंडिया जीके के, इंडिया जीके के भी क्वेश्चन रहेंगे और करंट अफेयर के क्वेश्चन भी रहेंगे। ठीक है, करंट अफेयर के क्वेश्चन भी रहेंगे। तो देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन तरफ हम मूव करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार किस जिले का लिंगानुपात जो है सबसे ज़्यादा है? अकॉर्डिंग टू जो सेंसस 2011 है उसके अनुसार किस डिस्ट्रिक्ट का जो सेक्स रेशो है वो सबसे ज़्यादा है? अगर हम यहाँ पे बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार तो हमीरपुर यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमीरपुर जो डिस्ट्रिक्ट है इसकी जो लिंगानुपात है सबसे ज़्यादा है हिमाचल प्रदेश में, कितना है? एक हज़ार पचानवे, एक हज़ार पचानवे। अगर हम बात करें सबसे कम किसका है तो सबसे कम है ये है आपका किन्नौर। किन्नौर का जो है सबसे कम लिंगानुपात है, इसका लिंगानुपात है 818। ठीक है, ओवरऑल पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश का ओवरऑल लिंगानुपात कितना है। ठीक है, जो हिमाचल प्रदेश का सेक्स रेशो है वो कितना हो, वो है नाइनटी सेवेंटी टू। ठीक है, नौ सौ बहत्तर बाय थाउजेंड, नौ सौ बहत्तर बाय थाउजेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, डीबी बोकरी पर्वत चोटी किस जिले में स्थित है? डीबी बोकरी जो माउंटेन पीक है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये लोकेटेड है आपकी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर। कहाँ पे है? कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। अभी देखिएगा यहाँ से कुल्लू डिस्ट्रिक्ट से मैं बहुत सारी आपको पिक्स करवा रहा हूँ जो कि हमीरपुर बोर्ड पूछता है या अन्य जो भी डिपार्टमेंटल एग्जाम होते हैं, अंदर कोई डिपार्टमेंट एग्जाम लेता है तो वहाँ पे इसकी जो पीक्स है कुल्लू की कौन कौन सी पीक जो है वो पूछी जाती है, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो डीबी बोकरी की देख लेते हैं पहले, इसकी हाइट कितनी है? इसकी हाइट है चौ चौंसठ सौ मीटर। ठीक है, कितनी है? चौंसठ सौ मीटर इसकी ऊंचाई है। डीबी बोकरी के अलावा कुल्लू में कौन कौन सी है? एक है दियो टिब्बा। क्या है? दियो टिब्बा। ये भी कहाँ पे है? ये भी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। सेकंड नंबर पे अगर हम बात करें, सेकंड नंबर पे है यहाँ की जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है वो है सोलांग, सोलांग पीक। ये भी कहाँ पे है? ये भी कुल्लू के अंदर है। थर्ड की अगर हम बात करें, थर्ड नंबर पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसका नाम है इंद्र किला, इंद्र किला। इसके अलावा भी और सारी है, लेकिन ये जो चार है दियो टिब्बा, सोलांग, इंद्र किला एंड डीबी पोखरी, इनके बारे में अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, प्रसिद्ध पीर पियानु मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो हिमाचल के जो टेम्पल है, ठीक है, टेम्पल से जो है रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आता है, त्योहारों से रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आता है। पीर पियानु टेम्पल की अगर हम बात करें, पीर पियानु टेम्पल ये कहाँ पे है? ये लोकेटेड है आपका बिलासपुर के अंदर। कहाँ पे? बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए बी सी में नहीं है, लेकिन फर्स्ट जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बिलासपुर। कहाँ पे है? बिलासपुर के अंदर। इसके अलावा बिलासपुर में कौन कौन से जो है टेम्पल है? एक तो प्रसिद्ध टेम्पल है नैना देवी जी, ठीक है, श्री नैना देवी जी जो है काफ़ी फेमस है, शक्तिपीठ है। ये भी कहाँ पे है? ये आपका बिलासपुर के अंदर है। इससे अलावा पूछा जाता है यहाँ से रंगनाथ टेम्पल, रंगनाथ टेम्पल कहाँ पे है? तो ये भी बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। ठीक है, और उसके बाद अगर हम बात करें, उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट है यहाँ का मुरली मनोहर टेम्पल।
मुरली मनोहर टेम्पल कहाँ पे है? ये भी आपका बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है। हमीरपुर, हमीरपुर से याद कीजिएगा आप, हमीरपुर से पूछा जाता है जो हमीरपुर बोर्ड है, ठीक है, हमारा HPSSB बोर्ड है, उसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पे है? हमीरपुर के अंदर ही है। तो यहाँ से पूछा जाता है गसोटा मेल, मेला भी पूछा जाता है, गसोटा फेयर और गसोटा टेम्पल, ठीक है, टेम्पल। तो ये कहाँ पे है? ये है आपका हमीरपुर के अंदर। और हमीरपुर में ही एक और है नर्मदेश्वर, नर्मदेश्वर टेम्पल, ये भी कहाँ पे है? ये हमीरपुर के अंदर ही है। सोलन से अभी हाल ही में पूछा गया था यहाँ से शूलिनी, ठीक है, शूलिनी जो टेम्पल है वो कहाँ पे है? ये आपका सोलन के अंदर ही लोकेटेड है। इसी के नाम पे जो है सोलन शहर का नाम पड़ा है। और इसी के साथ अगर हम यहाँ पे बात करें तो जटोली टेम्पल, जटोली टेम्पल भी कहाँ पे है? सोलन के अंदर है। ऊना डिस्ट्रिक्ट से, ऊना डिस्ट्रिक्ट से जो फेमस है वो है बाबा बड़भाग सिंह, ठीक है, बाबा बड़भाग सिंह। और इसके साथ साथ आपको जो सेकंड याद रखना है वो है चिंतपूर्णी, चिंतपूर्णी ये भी कहाँ पे है? ये है ऊना डिस्ट्रिक्ट के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, देखिए अगर अब तक आपने लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है, एक मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके लिए जो है और अन्य सारे जो वीडियो है वो प्रोवाइड कराया जाए। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से कौन सा जिला चाय उत्पादन के लिए जो है उत्पादन में पहले स्थान पर है? हिमाचल प्रदेश की कौन सी डिस्ट्रिक्ट टी प्रोडक्शन पे जो है फर्स्ट नंबर पे है? तो कौन सी है? ये है Kangra district. Option number D हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। कांगड़ा टी जो है, कांगड़ा में जो चाय का उत्पादन है कब शुरू हुआ था? तो अठारह सौ पचास, अठारह सौ पचास में जो है कांगड़ा में चाय का उत्पादन शुरू हुआ था। और यहाँ की जो चाय है, कांगड़ा की जो चाय है, इसे जाना जाता है किसके नाम से? ग्रीन गोल्ड, ठीक है, इसका जो नाम है वो है ग्रीन गोल्ड। आम हो गया आपका और लीची, मैंगो एंड लीची, मैंगो और लीची के प्रोडक्शन में भी जो है हिमाचल पर अगर हम बात करें तो नंबर वन डिस्ट्रिक्ट कौन सी है? तो वो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट ही है, ठीक है। सोलन, सोलन से आपका खुमानी, ठीक है, सोलन की अगर हम बात करें यहाँ पे खुमानी है। और शिमला का आपको पता है, शिमला नंबर वन किसके प्रोडक्शन में है? तो शिमला जो है नंबर वन प्रोडक्शन है यहाँ पे आपका सेब का, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में सेब का जो प्रोडक्शन है सबसे ज़्यादा वो कहाँ पे है? वो है शिमला में। और अभी पूछा जा रहा है जो हमीरपुर बोर्ड एग्जाम पूछता है आड़ू, ठीक है, पीच बाउल के नाम से किसे जाना जाता है? तो राजगढ़, राजगढ़ जो कि पड़ता है कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर? सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। सिरमौर डिस्ट्रिक्ट जो है वो नंबर वन प्रोडक्शन है वहाँ पे किस चीज़ का? आड़ू का, ठीक है, पीच जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, इटरनल यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है या कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो इटरनल जो विश्वविद्यालय है कहाँ पे है? ये है बड्डू साहिब के अंदर। ऑप्शन नंबर डी हमारा, बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बड्डू साहिब कहाँ पे? सिरमौर डिस्ट्रिक्ट, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट। जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है, यहाँ से जो है एक ट्रेंड चला था हमीरपुर बोर्ड का कि ये जो भी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है या अन्य कोई विश्वविद्यालय है वहाँ से जो है ज़रूर एक क्वेश्चन पूछ रहा था, ठीक है। बद्दी से अगर हम बात करें तो यहाँ पे कौन कौन सी है? यहाँ पे है आईसी, ठीक है, आपकी चितकारा यूनिवर्सिटी भी यहीं पे है, और उसके अलावा महाराजा अग्रसेन, ठीक है। बद्दी की जो बेसिक जो इसकी लोकेशन है, जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो है कालू झंडा, ठीक है। और अगर हम बात करें इंदौरा, तो इंदौरा में जो है कौन सी फेमस है? यहाँ पे अरनी यूनिवर्सिटी, अरनी यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? ये इंदौरा में है और ये पूछी गई है। और बाथू में है एक, बाथू में कौन सी है? इंडस यूनिवर्सिटी, इंडस यूनिवर्सिटी ये भी कहाँ पे है? ये बाथू में है, ये इसके बारे में भी पूछा गया था। नेक्स्ट देखिएगा, किसे हिमाचल प्रदेश के जो है कविराज के रूप में जाना जाता है? किसे हिमाचल प्रदेश के कविराज के रूप में जाना जाता है? तो ये कौन से है? ये है पंडित पदमदेव। पंडित पदमदेव को जो है हिमाचल प्रदेश के कविराज के रूप में जाना जाता है। अगर हम यहाँ पे बात करें बज्जूमल, ठीक है, इनके बारे में भी क्वेश्चन आ चुका है एक बार। इन्हें किस किस नाम से जाना जाता है? बज्जूमल को जाना जाता है सीमांत गांधी। याद रखिएगा, सीमांत गांधी के नाम से जो है किसे जाना जाता है? ये जो है, है बज्जूमल जी। और कांशी, बाबा कांशीराम, बाबा कांशीराम को जाना जाता है पहाड़ी गांधी के नाम से। पहाड़ी गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो बाबा कांशीराम को। और निकोलस रोरिक या रोरिच जो है इन्हें किसके नाम से? इन्हें जाना जाता है महर्षि ऑफ हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के महर्षि। कहाँ के? हिमाचल प्रदेश के महर्षि। नेक्स्ट देखिए, गुप्तवंशी राजाओं ने बहुत मात्रा में जो है सोने के सिक्के जारी किए थे, इन्हें किस नाम से जाना जाता था? तो गुप्तों ने जो है बहुत मात्रा में सोने के सिक्के जारी किए थे। हालांकि जो प्योर गोल्ड के सिक्के थे वो जो है कुषाणों ने शुरू किए थे। जो प्योर गोल्ड के सिक्के थे वो कुषाण वंशों ने शुरू किए थे, लेकिन गुप्त वंशों ने भी जो है बहुत सारी मात्रा में गोल्ड के सिक्के जारी किए थे। इन सिक्कों को किस नाम से जाना जाता था? इन्हें जाना जाता था दिनार के नाम से। किसे? दिनार। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है तो श्रीगुप्त। श्रीगुप्ता ने जो है गुप्ता डायनेस्टी का जो है इसका जो है संस्थापक इसे माना जाता है। और यहाँ का जो राजा था चंद्रगुप्त वन, चंद्रगुप्त वन वो काफ़ी फेमस था, जो कि प्रसिद्ध था, ठीक है। उसने कौन सी उपाधि धारण की थी? महाराजा धीराज, महाराजा धीराज की उपाधि उसने धारण की थी। श्रीगुप्ता जो था ये तो फर्स्ट रूरल था इसका जो शासक था, और अंतिम पूछा जाता है इसका लास्ट शासक कौन था? इसका जो लास्ट शासक था उसका नाम था स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त जो था वो लास्ट शासक था गुप्त डायनेस्टी का। नेक्स्ट देखिएगा, प्रसिद्ध मराठा शिवाजी को छत्रपति की उपाधि किस वर्ष धारण की थी? ठीक है, जो शिवाजी थे उन्होंने छत्रपति की उपाधि जो है वो किस वर्ष धारण की थी या छत्रपति की उपाधि उन्हें किस वर्ष दी गई थी? एक दी गई थी 1674 में। कब? 1674 में। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एक पंडित थे गुरु श्री गंगा भट्ट करके, ठीक है, पंडित श्री गंगा भट्ट, उन्होंने जो है शिवाजी जी को छत्रपति की उपाधि दी थी 1674 में। तो उसके बाद जो है इन्होंने अपनी जो कैपिटल है, पूछा जाता है इनकी कैपिटल कहाँ पे थी या राजधानी कहाँ पे थी, तो रायगढ़। कैपिटल जो है इन्होंने रायगढ़ उसके बाद बनाई थी। नेक्स्ट देखिएगा, और अभी क्वेश्चन आया था कुछ एक दिन पहले एग्जाम में कि मराठा जो थे इनका अंत कब हुआ था? तो इनका अंत हुआ था जो एंग्लो मराठा युद्ध हुआ था, थर्ड एंग्लो मराठा वार, ठीक है, उसके बाद जो है मराठा जो डायनेस्टी थी इसका अंत हो गया था। नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे, शुक्र ग्रह पर अधिकांशतः कौन सी गैस सर्वाधिक मात्रा में है? जो शुक्र हमारा ग्रह है, ठीक है, उसके ऊपर कौन सी गैस जो है सबसे ज़्यादा मात्रा में है? तो सबसे ज़्यादा मात्रा में इस पर सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड। ऑप्शन नंबर कौन सा मरेगा हमारे यहाँ पे? ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सी ओ टू जो है सबसे ज़्यादा मात्रा में है। आपको पता है सी ओ टू कौन सी गैस है? ये है green house gas. Green house gas ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, ठीक है, ये ग्रीन हाउस गैस है, तो इसी कारण से, ठीक है, सी ओ टू क्या है? ग्रीन हाउस गैस है। और सी ओ टू का लगभग जो छियानवे परसेंट हिस्सा है, जो आपका शुक्र ग्रह है उस पर उसका जो एटमॉस्फेयर है उसमें छियानवे परसेंट पे लगभग सी ओ टू पाई जाती है। इसी गैस की वजह से जो है सूर्य, सूर्य के मतलब प्रभाव से शुक्र ग्रह जो है सबसे गर्म ग्रह है, ठीक है। जो हमारा ग्रहों में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो शुक्र है सबसे गर्म ग्रह। क्यों है? क्योंकि इसमें पाई जाती है छियानवे परसेंट सी ओ टू। सी ओ टू क्या है? एक ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे, पृथ्वी की बहन के नाम से भी शुक्र को जाना जाता है और भोर का तारा, सांझ का तारा, ठीक है, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा राज्य संविधान की छठी सूची में नहीं है? संविधान की जो छठी सूची है उसमें कौन सा एक जो स्टेट है हमारा वो नहीं है? तो छठी सूची की अगर हम बात करें तो उसमें असम भी आता है, मेघालय भी आता है, त्रिपुरा भी आता है और इसके अलावा कौन सा आता है? मिजोरम आता है, ठीक है। छठी सूची के अंदर जो है आपके चार राज्य है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो नागालैंड इसमें नहीं आता। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा हमारा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। नागालैंड जो है ये सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर नहीं आता। हमारी जो सातवीं अनुसूची है वो किससे रिलेटेड है? सातवीं अनुसूची रिलेटेड है आपकी, इसमें तीन जो है सूचियाँ हैं, राज्य सूची है आपकी और प्लस जो है इसमें केंद्र की सूची है और समवर्ती सूची है, ठीक है। और एट्थ शेड्यूल किससे रिलेटेड है? ये हमारी लैंग्वेजेस से रिलेटेड है, भाषाओं से रिलेटेड है। तो कितनी लैंग्वेजेस है हमारे एट्थ शेड्यूल के अंदर? बाईस भाषाएं, ठीक है। हमारे जो संविधान है उसमें कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? बाईस भाषाओं को। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन दल बदल से संबंधित है? दल बदल से जो रिलेटेड है वो कौन सा संविधान संशोधन है? ये है बावनवां संविधान संशोधन। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कब हुआ था? उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ पचासी में हुआ था बावनवां संविधान संशोधन जो कि रिलेटेड है दल बदल से। इकसठवां संविधान संशोधन ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसके बारे में पूछा जाता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नाइनटीन एटी नाइन, उन्नीस सौ उनानवे में हुआ था। किससे रिलेटेड है? इसमें जो हमारी मतदान की आयु है, जो हम वोट करते हैं, वोट की जो एज है उसे डिक्रीज कर दिया गया था। इक्कीस से घटा के कितनी कर दी गई थी हमारी एज? अठारह, ठीक है। पहले जो है मतदान होता था इक्कीस साल की उम्र में, अब जो है अठारह साल कर दी गई है। कब से? तो उन्नीस सौ उनानवे में इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था। अगर हम बात करें हंड्रेड, तो जो है सौवां संविधान संशोधन हुआ था ये दो हज़ार पंद्रह में हुआ था। बांग्लादेश के साथ जो है कुछ एक भूमि जो है हमने चेंज की थी, तो सौवां संविधान इससे रिलेटेड है। और 101 ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये रिलेटेड है किससे? जीएसटी से। किससे रिलेटेड है? जीएसटी से रिलेटेड है। अभी आप मुझे बताओगे कि E W S, E W S economically weaker section को जो है टेन परसेंट आरक्षण दिया गया, तो वो कौन सा संविधान संशोधन के तहत दिया गया? ठीक है, कौन सा संविधान संशोधन है, कौन सा अमेंडमेंट है। नेक्स्ट देखिएगा, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन के का जो केमिकल नेम है वो क्या है? केमिकल नेम्स विटामिन के या फिर विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, इनके बारे में अक्सर पूछा जाता है। अगर हम यहाँ पे बात करें विटामिन के, विटामिन के का जो केमिकल नेम है वो है फिलोक्विनोन। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी बन जाएगा राइट आंसर, फिलोक्विनोन। अगर हम बात करें कैल्सीफ्रोल, कैल्सीफ्रोल किसका है? तो विटामिन डी, विटामिन डी का जो रासायनिक नेम है वो है कैल्सीफ्रोल रेटेनॉल। ठीक है, रेटेनॉल नहीं है, रेटेनॉल है, ये है विटामिन ए। विटामिन ए का जो रासायनिक नेम है वो है रेटेनॉल। एस्कॉर्बिक एसिड जो कि बहुत बार रिपीटेड है और इम्पोर्टेंट भी है, ये है विटामिन सी का। ठीक है, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रिकेटस होता है, सभी को पता है रिकेटस होता है। ठीक है, हड्डियों का रोग है। विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी, रतौंधी। ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस जो है इसमें होती है विटामिन ए की कमी से। इसमें एक आई थिंक हार्मोन या हार्मोन करके कुछ था जो विटामिन ए में जो है सिक्रीज नहीं होता, उसकी वजह से रतौंधी होती है। अब मैं उसका नाम भूल रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट जो पार्ट बनाएंगे उसमें मैं बता दूंगा आपको। और विटामिन सी की अगर हम बात करें तो इसकी वजह से होता है स्कर्वी रोग, जो कि आपका मसूड़ों का रोग है, जो हमारे मसूड़े हैं वहाँ से खून निकलता है। और फिलोक्विनोन यानी विटामिन के, विटामिन की के की जब कमी हो जाती है तो हम जैसे ही चोट लगती है तो खून का जो थक्का होता है वो नहीं बनता, वो लेट बनता है या नहीं बनता। नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे किस राज्य की जूड़िया नामक जो है शराब को हाल ही में जीआई टैग दिया गया। किस राज्य की जूड़िया वाइन को जो है जीआई टैग दिया गया? तो यह है असम। कौन सा राज्य है? यह है असम। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा हमारा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। असम की जो है एक ट्राइब है दिमासा ट्राइब। कौन सी ट्राइब है? दिमासा ट्राइब। ये जो है इस वाइन की प्रोडक्शन करती है, घर में ही इस शराब को बनाया जाता है चावलों से, और इसे जो है अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया। ठीक है, जीआई टैग से ही मैंने बताया था अभी हिमाचल जो चंबा हमारे डिस्ट्रिक्ट है, चंबा की चप्पल को भी जो है जो जीआई टैग दिया गया है, चंबा की चप्पल को भी जीआई टैग दिया गया है। और अगर हम बात करें उससे पहले एक हमने क्वेश्चन किया था महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के जो सफ़ेद प्याज है, महाराष्ट्र का जो सफ़ेद प्याज है उसे भी जो है अभी जीआई टैग दिया गया हाल ही में। नेक्स्ट देखिएगा, भारत ने किस देश से हाल ही में हिल्सा मछली का आयात किया है? हिल्सा जो कि एक मछली की प्रजाति है उसका आयात किया है भारत ने कौन से देश से? तो ये किया है बांग्लादेश से। कौन से देश से? बांग्लादेश से। ऑप्शन नंबर हमारा ए राइट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश जो है हमारा पड़ोसी देश है और इसके साथ जो है हमारी सबसे लंबी जो बाउंड्री है, सबसे लंबी जो बाउंड्री है वो लगती है। सबसे लंबी अगर सीमा साझा करता है भारत किसी देश से तो वो करता है बांग्लादेश से। ठीक है, सबसे कम सीमा हमारी लगती है अफगानिस्तान से।
सबसे कम जो सीमा लगती है वो लगती है अफगानिस्तान से, ठीक है। बांग्लादेश की कैपिटल कौन सी है? तो यह है ढाका। बांग्लादेश की कैपिटल कौन सी है? ढाका। मुझे कमेंट करके बताइएगा यहाँ की प्रधानमंत्री का नाम क्या है बांग्लादेश के, ठीक है। तो आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you for watching us, have a good day.